दोस्तों, अगर आप लोग सोच रहे हैं कि मलेशिया का Work Visa बंद है तो आप लोग बहुत ही गलत कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को बता दूं कि मलेशिया का Work Visa भी बहुत ही ज़्यादा चालू है, फुल्ली है। लेकिन आप लोगों को बता दूं कि रिक्वायरमेंट बहुत ही जो है कम जा रहे हैं। लेकिन मलेशिया का अगर प्लांटेशन Work Visa की बात करूं, बहुत लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि KLK company का वीज़ा ओपन है, तो भाई आप लोग जाके KLK company में अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों को बता दूं कि कौन कौन से राज्य का जो है लेंगे अभी जो वीज़ा ओपन होने के बाद जो है लेगा, तो आप लोगों को बता दूं कि बिहार, झारखंड और राजस्थान, इस तरह के जो है दो तीन राज्यों से आदमी को लिया जाएगा और फिर वहाँ से जो एक समय के अनुसार लिया जाता है दोस्तों। क्योंकि देखिए कभी-कभी जो है सिर्फ तमिलनाडु तमिलनाडु के तरफ से जो रहते हैं तमिल लोग, वो लोगों के लिए, साउथ इंडियन के लिए कभी-कभी वीज़ा ओपन होते हैं। और KLK company का जो है वीज़ा ओपन है, तो आप लोग जो है अपना नज़दीकी जो आपका एजेंट है, अच्छा एजेंट है, वहाँ से जाके आप लोग लगा सकते हैं। तो बहुत सारे भाई मुझे कमेंट करते हैं कि आउट पास अभी जो है खुला हुआ है इसीलिए वीज़ा बंद है। आप लोगों को बता दूं कि आउट पास अभी 31 दिसंबर तक ओपन है। आउट पास की बात करूं अगर तो 31 दिसंबर तक ओपन है। जब तक 2025 नहीं आते हैं, 2024 जितना दिन तक रहते हैं, 2024 तक आपका जो है आउट पास स्टार्ट रहेगा। इसके लिए ऐसा नहीं है कि वीज़ा बंद रखेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वीज़ा बिल्कुल भी चालू है और कभी-कभी जो है जो है राज्य के हिसाब से जो है दिया जाता है। यहाँ से भेजते हैं, फिर वहाँ पर जाके जो है कैट डिसाइड करते हैं कि कहाँ कहाँ से वर्कर को वो लेना है और किस तरह से जो है वर्कर को भेजा जाए। तो ये बहुत ही बड़ी बात है। लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं बोलते हैं ज़्यादा, आप लोग अगर ये करते हैं कि वीज़ा नहीं मिल रहे हैं तो आप लोग अच्छे एजेंट से जाके मिले और एजेंट से पूछिए कि कौन से राज्य से ले रहे हैं और कहाँ से जो है वर्कर को लिया जा रहा है। अभी जो है मलेशिया का प्लांटेशन वर्क में अगर आप आना चाहते हैं, प्लांटेशन वर्क में अगर आप आना चाहते हैं, इच्छुक है, आपको पसंद है, तो आप लोगों को बता दूं कि प्लांटेशन वर्क जो है बहुत ही ज़्यादा जो हार्ड वर्क है। अगर आप लोग आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क रहेगा। मैं आप लोगों को बता दूं, अगर कभी भी इंडिया में अगर आप वजनदार काम नहीं करते हैं तो यहाँ पर आकर बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा प्लांटेशन का काम में। ये पहली बताना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि अगर आप मलेशिया प्लांटेशन का काम में आते हैं तो बहुत ही हार्ड वर्क है। क्योंकि देखिए यहाँ पर लोग पहले नहीं जानते हैं कि कितना हार्ड वर्क रहते हैं, फिर आ जाते हैं, उसके बाद सोचते हैं कि नहीं हमें शायद बोला नहीं गया होगा या एजेंट नहीं बोलते हैं कि अच्छा हल्का काम होगा। लेकिन प्लांटेशन का काम में कोई भी आई है तो आपको बता दूं कि फाइनली जो प्लांटेशन का काम बहुत ही वजनदार होते हैं और बहुत ही हार्ड हार्ड काम होते हैं, भारी काम होते हैं। ये हमेशा जो है सोच के आइए कि मुझे जो लोग वजनदार काम कर सकते हैं और जो लोग धूप में काम कर सकते हैं और बारिश में भीग के भी काम कर सकते हैं, वो लोग ही आइए। क्योंकि आप लोगों को बता दूं कि मलेशिया में अभी बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रहा है और बहुत सारे जगह में बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रहा है, तो जो आपको बारिश, अगर दोपहर में भी बारिश होते हैं तो भी आपको काम करना पड़ेगा। अगर आप मान लीजिए फल कटिंग करने जाते हैं या तो फल फल को लोडिंग करने जाते हैं, उस वक्त अगर अचानक बारिश आ जाए तो आप तो बीच बगान से नहीं आ सकते हैं और ना ही कहीं रूम बना हुआ कि आप जाके छुप जाएंगे, तो वहाँ पर आपको भीगना ही पड़ेगा। और अगर आपको बता दूं कि धूप के बारे में, तो बहुत सारे जगह में जो है नए नए प्रोजेक्ट जैसे बनते हैं नए नए जगह में, तो नए नए स्टार्ट करते हैं बगान को और बड़े पेड़ को काट देते हैं और बड़े पेड़ को काटने के बाद जो है नई स्टार्ट करते हैं, वहाँ पर आपको जंगल साफ करते हैं। बहुत सारे जगह में जो है टेरिस बनाया जाता है, जैसे पेड़ लगाने के लिए जगह बनाते हैं, तो वहाँ पर आपको फिर धूप में काम करना पड़ेगा, बहुत ही ज़्यादा धूप में काम करना पड़ेगा। अगर बड़े पेड़ की बात करूँ तो यहाँ पर बड़े पेड़ में आपको अगर काम करते हैं तो बहुत ही कम धूप लगेगा, लेकिन गर्मी तो बहुत ही लगेगा, क्योंकि धूप के कारण तो गर्मी तो ये नहीं होता। तो आप लोगों को बता दूं कि वहाँ पर अगर आप छोटी जगह जैसे नए प्रोजेक्ट में अगर काम करते हैं तो क्या पता आपको कहाँ पर ला के रख दे प्लांटेशन का काम में, क्योंकि प्लांटेशन का बगान में ही बहुत सारे जगह में अगर KLK company की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो KLK company में बहुत सारी जगह में जैसे बहुत ही ज़्यादा दिन से जो है पेड़ बहुत ही ज़्यादा हाइट हो चुके हैं, वहाँ पर पेड़ को काट के फिर नए पेड़ लगाने का जो है सिलसिला जारी रहते हैं, तो फिर वहाँ पर आपको धूप में काम करना पड़ेगा। तो क्या पता वहाँ पर आपका फिर ये हो जाए कि आप वहाँ पर जाके काम में लग जाए। तो हमेशा ये सोच के आना होगा। अगर आप लोग मलेशिया आते हैं तो हमें प्लांटेशन का अगर काम की बात कर रहा हूँ तो प्लांटेशन की बात कर रहा हूँ तो आप लोगों को बता दूँ कि प्लांटेशन में हमेशा आपको जो है धूप में या हार्ड वर्क ये सोच के आना होगा कि मुझे हार्ड वर्क करना है और मुझे धूप में या बारिश में भीग के काम करना है। तो यही जो है प्लांटेशन का काम है। और कहीं सैलरी अच्छे होते हैं तो कहीं सैलरी अच्छे नहीं होते हैं। हालांकि ऐसा नहीं कि आप KLK company में आए और आपका सैलरी अच्छा होगा कि आपका 1500 तो बेसिक है, वो तो आपको देगा ही, लेकिन अगर आप काम कॉन्ट्रैक्ट में देते हैं तो आप अगर कॉन्ट्रैक्ट में काम नहीं कर पाते हैं तो आपको 1500 भी से भी कम देगा। बेसिक का तो 1500 है, लेकिन अगर बात करूं कि अगर कॉन्ट्रैक्ट में अगर आप लेके काम करते हैं, जैसे फल कटिंग, वो टन के हिसाब से पैसे देते हैं। कहीं साठ रुपये, साठ रिंगित एक टन का साठ रिंगित देते हैं, कहीं चालीस रिंगित देते हैं और कहीं अस्सी रिंगित देते हैं। पेड़ के हिसाब से है, जहाँ बड़ा फल होगा वहाँ पर टन का जो है आपको रिंगित बहुत ही कम कर देगा, और जहाँ बड़ा जो ज़्यादा ये है वहाँ पर आपका छोटा फल है वहाँ पर आपका पैसा जो है ज़्यादा देगा, क्योंकि छोटा फल में आपको बहुत ज़्यादा काटना पड़ेगा। तो ये है मैन। और वीज़ा जो है आप लोग नज़दीकी यहाँ से लगा सकते हैं। मैं बहुत ही भाई लोगों को बोल चुका हूँ कि ऐसा नहीं है कि आउटपास चालू है इसीलिए वीज़ा नहीं लग रहे हैं, बहुत ही लोग आ रहे हैं और काम भी कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। और अगर अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।